Audio Jungle.
कोरोना वायरस की वजह से टली ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती की छठी की महफिल, दरगाह में नहीं हुई क़व्वाली के प्रोग्राम। मुल्क में चल रहे कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन के चलते आज ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती की छठी की महफिल नहीं हुई। दरगाह दीवान के फर्जंद सैयद नदरुद्दीन चिश्ती ने बताया कि दरगाह दीवान सैयद जैनुल उबैदीन अली खान के हुक्म पर आज दरगाह में कव्वाली के प्रोग्राम के लिए मना कर दिया गया। दरगाह दीवान सैयद जैनुल उबैदीन अली खान को यह फैसला मुल्क के हालात के मद्देनजर है। इस वक्त मुल्क में कोरोना की महामारी की वजह से लॉकडाउन चल रहा है, ऐसे में सोशल डिस्टेंस कायम रहे। इस पर जब दरगाह दीवान के फर्जंद दरगाह पहुंचे तो उन्होंने दरोगा को बुलाकर दरगाह दीवान के हुक्म के मुताबिक कव्वाली के प्रोग्राम को मना कर दिया और सिर्फ फातिहा दिलाकर रस्म को अफा किया गया। ये कदम मुल्क के हालात को देखते हुए बड़ा एक कदम है, क्योंकि जिस बारगाह में कव्वाली की रस्म की शुरुआत हुई उसी दरबार में आज हालात के मद्देनजर कव्वाली को रोका गया है। दरगाह दीवान के फर्जंद ने कहा कि मुल्क की हुकूमत ने जो कड़े कदम लिए हैं, नाराजगी जरूर हो सकती है, लेकिन वो कदम हर भारतीय नागरिक के लिए हक में है। हमें हुकूमत का साथ देना चाहिए। दिल्ली में मरकज में हुए मामले पर दरगाह दीवान के फर्जंद ने कहा कि कानून अपना काम करे और जांच करे, क्योंकि इस वक्त पूरा हिंदुस्तान एक साथ खड़ा हुआ है। तमाम छोटे बड़े बिजनेस बंद करके लोग घरों में बैठे हैं। इस वक्त हमें मजहब से उठकर देखने की जरूरत है कि आखिर अभी हमारी लड़ाई किस खतरनाक बीमारी से चल रही है।
जी जनाब, आज ये क़व्वाली का प्रोग्राम पोस्टपोन किया गया है, वजह क्या रही इसकी?
नहीं, पोस्टपोन नहीं किया। आज गरीब नवाज की बारगाह में छठी शरीफ का दिन है और छठी शरीफ की महफ़िल होती है। सज्जादा नशीन साहब उसकी सदारत करते हैं, बाद नमाज़ इशा की जाती है। और इसके अलावा भी दीगर रसूमात हैं जो सज्जादा नशीन साहब के ज़रिए उनकी सदारत में की जाती हैं। आज मैं सज्जादा नशीन साहब का बड़ा बेटा होने के नाते, उनका उत्तराधिकारी होने के नाते महफ़िल की सदारत करने गया था। लेकिन मुझे जाने से पहले सज्जादा नशीन साहब सैयद ज़ैनुल आबिदीन साहब ने देश के मौजूदा हालात को देखते हुए एक ये बहुत अच्छी पहल करी और मुझे एक आदेश दिया कि मैं वहाँ जा कर के कव्वाली के लिए मना कर दूँ कि आज कव्वाली नहीं करनी है, आज सिर्फ फ़ातह होगी। और वो फ़ातह में भी, फ़ातह के बाद भी वो लोग ही मौरूसी अमले के या स्टाफ के लोग रुकें जिनकी ज़रूरत है, बाकी सब चले जाएँ। तो दीवान साहब के आदेश अनुसार मैंने दरगाह शरीफ में जाकर वहाँ के दरगाह के दरोगा को बुला के सबके सामने ये बोला कि दीवान साहब ने कहा है आज कव्वाली नहीं होगी, कव्वालों को मना कर दिया जाए और दस्तूर के हिसाब से सिर्फ फ़ातह की जाए गरीब नवाज़ की बारगाह के अंदर, छठी शरीफ की नियाज़ दिलाई जाए और उसके बाद में जो लोग यहाँ पर सिर्फ चौबदार रुके हैं बाकी तमाम लोग यहाँ से चले जाएँ। मैं समझता हूँ अपने आप में ये एक बहुत बड़ी पहल है और एक सकारात्मक मैसेज है पूरे देश के लिए, क्योंकि हिंदुस्तान की सबसे बड़ी बारगाह जहाँ से कव्वाली की शुरुआत हुई, जहाँ से रस्म रिवाज खानकाही सिलसिले की शुरुआत हुई, वहाँ पर वहाँ के सज्जादा नशीन के ज़रिए ये डिसीजन लिया गया है। मैं तमाम देशवासियों से अपील करता हूँ और तमाम मजहबी इदारों से अपील करता हूँ कि मौजूदा हालात को देखें। इस वक्त हमें कोरोना वायरस से लड़ना है, उसको हराना है और रसूमात करें, लेकिन कोशिश करें मुख्तसर सी, जहाँ पर कोशिश करते हैं और जहाँ कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं वहाँ कॉम्प्रोमाइज़ भी करें। उसी कड़ी के अंदर आज दीवान साहब सैयद ज़ैनुल आबिदीन साहब ने मुझे कहा था, तो मैंने वहाँ मौजूद जो कवाल मौजूद थे कवाली के लिए, मैंने उनको मना करा कि आज कवाली नहीं करनी है, आज सिर्फ फातह करके हम चुपचाप बैठेंगे। वहाँ चुपचाप बैठा, मज़ार शरीफ बंद हुआ और वापस उठ के वहाँ से दस्तूर के हिसाब से वापस आ गया।
इसके अलावा
सर ये बताइए यहाँ जो ज़ायरीन फंसे हुए हैं जो लोकल है उनके लिए आपने कोई व्यवस्था
देखिए, ज़ायरीन जो फंसे हुए हैं उनके लिए हमने नाजिम साहब से भी राब्ता कायम किया है और हम जिला प्रशासन से भी रिक्वेस्ट करते हैं कि उनके लिए कोई माकूल इंतज़ाम किया जाए कि ऐसा ना हो कि ज़ायरीन एक कमरे में दस दस पाँच पाँच जने रह रहे हैं कि उनमें कोई आपस में संक्रमण हो जाए तो उनके लिए हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम कोई अच्छी व्यवस्था करें, कोई खुले में उनके कोई अच्छी कोई होटल हो या कोई धर्मशाला हो या जो भी उचित स्थान हो उनके लिए दरगाह कमेटी हम सब मिलकर के, प्रशासन में मिलकर के उनके लिए अच्छी व्यवस्था करें। खाने की तो व्यवस्था यहाँ के मोहल्ले मोहल्ले में सब जगह की जा रही है, हम भी कुछ हमारा ताउन कर रहे हैं उसके अंदर और सब मिलकर उनको खाना पहुँचा रहे हैं।
इसके अलावा मुल्क के अवाम के लिए क्या कुछ ख़ास मैसेज वो देना चाहते हैं?
क्या संदेश देना चाहते हो?
मुल्क के आवाम के लिए ये संदेश है साहब, जो भी हुकूमत ने डिसीजन लिए हैं, कड़े कदम हैं, नाराज़गी ज़रूर हो सकती है लेकिन वो कदम हमारे हक़ में है, हर भारत के नागरिक के हक़ में है, क्योंकि इस वक्त हमारे को कोरोना वायरस से लड़ना है, पूरे देश को एकजुट होकर लड़ना है। इसलिए एडवाइजरी हुकूमत की तरफ से जो भी जारी की गई है वो आप एडवाइजरी को फॉलो करें, उस एडवाइजरी को सख्ती के साथ अमल में लाएं और जो भी ज़िम्मेदारान हैं हर मज़हबी इदारे में भी, इंस्टीट्यूशन में भी, उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो सख्ती के साथ हुकूमत की एडवाइजरी को लागू कराएं। और ये जो लॉकडाउन 21 दिन का जो है, हमें इसको कामयाब बनाना है, हमें इस कोरोना वायरस को हराना है। हाँ बताएं।
जी।
दिल्ली में जो मरकज़ के अंदर हुआ उसके बारे में बताइए।
देखिए, दिल्ली के मरकज़ की जो वारदात है या जो भी वहाँ पर गुज़रा है वो बड़ा तकलीफ़ देह है, क्योंकि इस वक्त पूरा देश एकजुट होकर इस कोरोना वायरस के साथ लड़ाई लड़ रहा है। उनकी कुछ भी गलतियाँ रही हों, मेरा मानना ये है कि कानून अपना काम करे, जिसकी जो भी गलती है उसके लिए उसकी एक ट्रांसपेरेंट इंक्वायरी भी हो। लेकिन मैं तमाम देशवासियों से, तमाम मीडिया पर्सन से भी इस वक्त अपील करना चाहता हूँ कि देखिए, पूरा हिंदुस्तान आज एक साथ खड़ा हुआ है, अपने घरों में सब लोग अपने तमाम बिज़नेस को, तमाम छोटे छोटे बिज़नेस या बड़े से बड़े बिज़नेस को बंद करके घर बैठे हुए हैं और हमारी हिफाजत के लिए पुलिस प्रशासन आज रोड पे है, आज डॉक्टर्स नर्सेज हमारे लिए रोड पे, आज हुकूमत हर संभव, चाहे स्टेट की हुकूमत हो चाहे सेंटर की हुकूमत हो, वो हर संभव प्रयास कर रही है अपने नागरिकों को बचाने के लिए। तो मैं तमाम मीडिया वालों से भी, पूरे देशवासियों से भी अपील करता हूँ कि इस वक्त ठीक है, मरकज़ का जो मैटर है वो कानूनी तौर पर उस पर जो भी गिल्टी होगा और लॉ के हिसाब से काम किया जाए, उनको अगर जो भी पनिशमेंट हो हो, लेकिन इसको अभी हमें मज़हब से ऊपर उठ करके देखने की ज़रूरत है। मज़हब से ऊपर उठें, अल्लाह के वास्ते मज़हब से ऊपर उठ के देखें। ये वक्त हिंदुस्तान के अवाम को एक साथ होकर के कोरोना वायरस से लड़ने का वक्त है। और जो तमाम पुलिस वाले, जो अधिकारी हैं, सिपाही हैं, जो नर्सेज हैं, जो डॉक्टर, जो हमारे लिए रात दिन एक कर रहे हैं, अपनी जान जोखिम में डाल के रोड पे खड़े हुए हैं हमारे लिए, उनकी मेहनत को बेकार ना होने दें।
मैं तमाम लोगों से गरीब नवाज़ की बारगाह से ही अपील करता हूँ, बहैसियत औलाद गरीब नवाज़ मैं आप सबसे अपील करता हूँ कि हमारे डॉक्टरों की, हमारी नर्सेज़ की, हमारे पुलिस वाले सिपाहियों की, हमारे अधिकारियों की मेहनत को ज़ाया ना जाने दें। इस वक्त जो भी तनाज़ा आपसे इख्तलाफात हैं उनको भूलें और इस टॉपिक पर डिबेट कम करें कि किसने क्या किया। इस टॉपिक पर डिबेट की जाए कि हमें आगे क्या करना है। ठीक है, जो गलती हो गई उसके लिए लॉ काम कर रहा है, लेकिन हम उसमें उलझ के ना रहना है। हमें कोरोना वायरस को हराना है। ये इक्कीस दिन का लॉकडाउन जो हुकूमत के ज़रिए किया गया है, इसको कामयाब बनाना है। दुनिया में एक मिसाल कायम करने की, देखिए हम इतना बड़ा मुल्क है, हमारी इतनी बड़ी तादाद है, हम इतनी बड़ी मेजोरिटी में, उसके बावजूद हमने इस बीमारी से लड़ा और सबसे बेहतर तरीके से लड़ा है।
Audio Jungle.